पनीर की कोई भी डिश हम सबकी बहुत ही फेवरेट होती है और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पनीर टिक्का थाली की रेसिपी, जिसमें हम बनाएंगे रेस्टोरेंट से भी अच्छा और बहुत ही आसान पनीर टिक्का मसाला, साथ में पनीर की एक स्टार्टर जिसे बनाने में आपको सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे और इसके साथ ये गर्मा गर्म लच्छा पराठा। थाली को कंप्लीट करने के लिए हम रायता और चटनी भी बनाएंगे। पूरी थाली बनाने में आपको सिर्फ तीस मिनट लगेंगे।
तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी थाली की रेसिपी शुरू करते हैं।
पनीर टिक्का बनाने के लिए सबसे पहले हम पनीर को मैरिनेट करेंगे। तो उसके लिए चार बड़े चम्मच दही ले लें, प्लेन खट्टी दही का इस्तेमाल करना है। आधी छोटी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। चुटकी भर आप इसमें ऑरेंज या रेड फूड कलर डाल दें, ये इसमें ऑप्शनल है। फिर हम इसमें ऐसे कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी को थोड़ा सा क्रश कर ले। एक चम्मच हम इसमें बेसन डाल देंगे। बेसन से पनीर के ऊपर इन मसालों की बाइंडिंग अच्छी होगी। साथ में ही एक चम्मच हम इसमें सरसों का तेल डाल देंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। सरसों का तेल इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आता है, लेकिन अगर आपको नहीं पसंद है सरसों का तेल तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और उसकी जगह नॉर्मल कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे दही को मैंने मसालों के साथ अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पनीर। तो यहाँ पे 300 ग्राम पनीर लिया है मैंने। पनीर को मैंने ऐसे ट्रायंगल शेप में काटा है ताकि ये दिखने में अच्छा लगे। पनीर को हल्के हाथों ऐसे मिक्स करें। पनीर को हमें ऐसे मिक्स करना है कि दही की जो कोटिंग है वो पनीर के ऊपर अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए। तो आप चाहिए तो पनीर को ऐसे पंद्रह मिनट के लिए रख सकते हैं या फिर तुरंत भी आप इसे फ्राई कर सकते हैं। तो मैं क्या करती हूँ ना, इसे फटाफट बना लेती हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे तवा लिया है। तवे के ऊपर एक चम्मच तेल डालें, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। तेल को अच्छे से स्प्रेड कर दें। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो पनीर के टुकड़े हैं वो इसके ऊपर ऐसे रख देंगे। एकदम कम तेल में फ्राई करना है, इस बात का ध्यान रखना आपको। तो दही डालने की वजह से इसमें पहले थोड़ा सा मॉइस्चर रिलीज़ होगा और उसके बाद ये जो है वो ड्राई होगा। तो ये देखिए, इसे ऐसे पलट दें और दोनों साइड से ऐसे क्रिस्पी होने तक आप इसे पका लें। दो से तीन मिनट लगेंगे पनीर को फ्राई करने में। और जैसे ही पनीर दोनों साइड से अच्छे से सेट हो जाएगा, ये देखिए, बस यहीं पे हमें गैस को बंद कर देना है और पनीर को निकाल लेना है। तो पनीर को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम चलते हैं मसालों की तैयारी करने के लिए। तो यहाँ पे हम इसे क्या करेंगे, हटा के रख देंगे और गैस ऑन करके इस पर दूसरा पैन गरम करेंगे। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच तेल। तेल का इस्तेमाल यहाँ भी ज़्यादा नहीं करना है। सत्रह से अठारह छिली हुई लहसुन, दो इंच अदरक, आधा कप ऐसे बड़े टुकड़ों में कटा हुआ प्याज डाल दें, तीन से चार हरी मिर्च और आधा कप टमाटर। तो यहाँ पे एक प्याज मैंने दो टमाटर का इस्तेमाल किया है और दस से बारह काजू लिया है। इन सबको हमें तीन से चार मिनट तक भून लेना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और जैसे इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा हम गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज टमाटर वगैरह को हमने अच्छे से भून लिया है, ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे गैस को बंद कर दे और इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने दे।
फ्राइड वेजिटेबल्स को ब्लेंड करने के लिए मैं यहाँ पे Butterfly MAGIC Food Processor का यूज़ करूँगी, जिसमें है पांच डिफरेंट जार्स हर टाइप के ब्लेंडिंग नीड के लिए। मैं यहाँ पे ये जार यूज़ करूँगी जो कि है परफेक्ट वेट ग्राइंडिंग के लिए।
तो यहाँ पे ग्राइंडिंग जार में हम सारी सब्जियों को डाल देंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करते वक्त आप चाहिए तो थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे फ्राइड वेजीज जो है वो अच्छे से ग्राइंड हो चुके हैं। तब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, जहाँ पे हम करी बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे पैन को क्लीन करके वापस इसमें चार चम्मच तेल डाल दिया। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें एक बड़ी इलायची तोड़ के डाल देंगे, एक तेज़पत्ता और थोड़ा सा दालचीनी डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ पे ना तेल जब हल्का गर्म रहे तभी हल्दी और लाल मिर्च डाल दें, उससे इसका कलर अच्छा आता है। फिर ये ब्लेंड किया हुआ पेस्ट हम डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। जैसे ही हल्दी लाल मिर्च मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाएगा हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे मिक्स कर लिया ताकि मसाला जो है वो जले नहीं। तो बाकी के मसालों में हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। मिला दें इन सबको। अब हम इन मसालों को ऐसे ढक देंगे और धीमी आंच पे आठ से दस मिनट तक पकने देंगे। धीमी आंच पे मसालों को अच्छे से भुने। मसाला जितना अच्छा भुना हुआ रहेगा सब्जी आपकी उतनी ही टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे ना इसे तब तक पकाना है जब तक कि मसालों के किनारे से तेल अलग नहीं दिखने लगे। तो यहाँ पे हमारा मसाला जो है वो अच्छे से भुन गया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे पानी आपको दो कप इस्तेमाल करना है। ग्रेवी की थिकनेस आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो पानी डालने के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। ध्यान रहे नमक हमने पनीर में भी डाला है तो नमक का इस्तेमाल यहाँ पे थोड़ा सा कम करें। मसाला और पानी को अच्छे से मिक्स कर दें। इसके बाद हमें क्या करना है ना कि पैन को ढक देना है और मीडियम फ्लेम पे इसे दो से तीन मिनट तक उबलने देना है। उससे क्या हो जाएगा, मसाला जो है वो पानी में अच्छे से मिल जाएगा और उबाल आने की वजह से करी का कलर बहुत अच्छा आएगा। तो तीन मिनट बाद मैंने पैन का ढक्कन हटाया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी ग्रेवी जो है वो कितनी बढ़िया दिख रही है, है ना। ये देखिए। तब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किया हुआ पनीर। तो यहाँ पे ये पनीर डाल दें। पनीर डालने के बाद हमें क्या करना है, चार से पाँच मिनट इसे धीमी आंच पे पकने देना है। वैसे पनीर को पकाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन पनीर में जो हमने मसाले ऐड किए हैं ना वो ऐसे ग्रेवी में जाके उसका कलर और टेक्सचर और भी बढ़िया लेके आएगा। हमें एकदम सिल्की पनीर चाहिए, तो उसके लिए आप इसे ऐसे ग्रेवी में मिक्स करें और उसके बाद घड़ी देख के आप इसे चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पे पकने दें, उससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। तो पैन को कवर किया मैंने। पाँच मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाएंगे और ये हमारा पनीर टिक्का जो है वो बन के तैयार हो गया है। ये देखिए, है ना, कितना बढ़िया कलर है। हमने इसमें मिर्ची का इस्तेमाल बहुत कम किया है। आप चाहिए तो कश्मीरी लाल मिर्च और ऐड कर सकते हैं अगर आपको और भी ज़्यादा डार्क कलर चाहिए तो। लास्ट में थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दें और इसके बाद हम इसमें दो चम्मच बटर डाल देंगे। क्रीम का इस्तेमाल इसमें नहीं करें। क्रीम डालने से क्या होगा ना, इसका कलर बहुत लाइट हो जाएगा और इसमें क्रीम का टेस्ट उतना अच्छा नहीं जाता है। तो यहाँ पे बटर डाल देती हूँ मैं। गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है और इसके बाद ये बटर डाल देंगे। बटर की जगह आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पैन को कवर कर दें और दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दें और ये हमारी पनीर टिक्का जो है वो बन के रेडी हो चुकी है। ये देखिए, तो बटर डालने के बाद जो ग्रेवी का टेक्सचर है ना वो एकदम ऐसे सिल्की हो जाएगा। ये देखिए, एकदम ग्लॉसी टेक्सचर हो जाता है। ये देखिए, जैसे रेस्टोरेंट में मिलता है ना वैसे। तो ये हमारा रेस्टोरेंट से भी अच्छा पनीर टिक्का मसाला बन के रेडी हो चुका है। आप चाहिए तो इसके ऊपर थोड़ा सा क्रीम डाल सकते हैं सर्व करते वक्त। अब हम चलते हैं लच्छा पराठा बनाने के प्रोसेस में।
अब हम लच्छा पराठा के लिए डो बना लेते हैं। तो उसके लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ Butterfly MAGIC FOOD PROCESSOR का ये वाला जार।
तो इस जार के अंदर दो ब्लेड है, एक नीडिंग के लिए, दूसरा चॉपिंग के लिए। तो अभी मैं नीड कर रही हूँ तो मैं ये वाला ब्लेड लगा लेती हूँ और इसके साथ ये दो कप भी है। एक कप में हम फ्लोर यानी आटे या मैदे का मेज़रमेंट कर लेंगे और दूसरे में पानी का। तो फ्लोर आप इस कप में निकाल लें और दूसरे में पानी डाल लें। तो यहाँ पे ये जो आटा है वो हम इस जार के अंदर डाल देंगे। मैं यहाँ पे इस मेजरिंग कप से दो कप आटा का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ में ही मेजरिंग कप से पानी ले लें। तो मैंने यहाँ पे एक कप पानी लिया है, जिसमें पहले आधा कप पानी डाल देती हूँ और एक बार मिक्स करने के बाद हम वापस पानी ऐड करेंगे। पानी आपको थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। फूड प्रोसेसर को ऑन करते वक्त ये जो कप्स है वो इसके ऊपर रख दें ऐसे, ताकि आटा वगैरह जो है वो थोड़ा भी बाहर नहीं आए। हमें इसे ऑन करना है तो नंबर वन पे ही आपको इसे ऐसे मिक्स करना है। ये देखिए, जैसे ही एक बार मिक्स हो जाएगा हम ऐसे जार का ढक्कन खोलेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी वापस डालेंगे। तो आपको ना थोड़ा थोड़ा पानी करके इसमें ऐड करना है और वापस इस कप को ऐसे लगा दें और वापस इसे ऑन करें। नंबर वन पे आप इसे दो से तीन बार ऐसे चलाएं बंद करें, चलाएं बंद करें। इसी प्रोसेस में तब तक आपको फॉलो करना है जब तक ये आटा जो है वो पूरा ऐसे बाइंड होके एक जगह नहीं आ जाए। ये देखिए पूरा जार जो है ना वो क्लीन होके ऐसा हो जाएगा, देख रहे हैं ना। तो अब हो गया आटा गूंदना बहुत ही आसान। तो यहाँ पे डो हमारा बन के तैयार है, इसे रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस डो को डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, है ना, एकदम सॉफ्ट और परफेक्ट है ना। तो अभी ये काम तो हमारा बहुत ही आसान हो गया इस फूड प्रोसेसर की वजह से। तो डो तो हमने बना लिया है, अब हम क्या करते हैं, पराठा बना लेते हैं। तो पराठा बनाने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा लगाया मैंने और ऐसे मीडियम साइज़ की लोई लेके इसे रोटी या चपाती के शेप में रोल कर लें। मैंने यहाँ पे गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है, आप चाहिए तो आटा मैदा मिला के भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी पराठा बहुत अच्छा बनता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा लगा के मैंने इसे ऐसे बड़ा रोल कर लिया। इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल या घी लगा देंगे। घी लगाने से पराठे क्रिस्पी बनते हैं, तो आप इसमें ऑयल डालें। फिर हम इसके ऊपर लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल दें, थोड़ा सा गरम मसाला और धनिया पत्ता। आप इसके ऊपर चाहिए ना तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं या फिर धनिया पत्ता की जगह कसूरी मेथी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये धनिया पत्ता डालने से पराठा थोड़ा दिखने में अच्छा लगता है। अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। तो लच्छा पराठा की बहुत सारी रेसिपी मैंने पोस्ट की है, तो आपको तो अभी तक आ ही गया होगा। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि इसे बनाते कैसे हैं। तो जैसे पेपर फैन बनाते हैं ना, वैसे ही हमें इसे एक बार आगे एक बार पीछे ऐसे ले जाके फोल्ड करना है। ये देखिए एंड तक आप इसे ऐसे फोल्ड करें और उसके बाद ये जो ऊपर का पार्ट है ना, इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाएं और थोड़ा सा आप चाहिए तो मसाला डाल सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च डाला मैंने और इसके बाद इसे ऐसे अंगूठे में ऐसे फोल्ड कर दें। ये देखिए जैसे रिंग बनाते हैं ना, और एंड पार्ट को ले जाके बीच में ऐसे दबा के और चारों तरफ ऐसे प्रेस कर दें।
तो यहाँ पे हमारा लच्छा जो है वो बन के तैयार हो जाएगा। अब हम थोड़ा सा सूखा आटा या मैदा डालेंगे और उसके बाद इसे रोल कर लेंगे। तो इसी तरीके से हम सारा लच्छा पराठा बना लेंगे। लच्छा पराठा में जब आप मसाले डाल देंगे ना तो इसके साथ और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे रोल कर लिया है। अब हम चलते इसे सेकने के प्रोसेस में। तो इसे सेकने के लिए मैंने गैस ऑन करके तवा गरम किया है। पहले तवे के ऊपर डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे पका लेंगे। तो जैसे नॉर्मल पराठा सेकते हैं वैसे ही हमें इसे सेक लेना है। पराठे का एक साइड जैसे ही थोड़ा सा पक जाएगा हम इसे पलट देंगे और इसके बाद इसके ऊपर तेल या घी लगा लेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया कि मैं यहाँ पे तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो यहाँ पे दोनों साइड अच्छे से तेल लगा दें और दोनों साइड से क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक आप इसे पका लें। पराठा जैसे जैसे पकेगा ना वैसे इसकी एक एक लेयर जो है वो बाहर आती रहेगी। तो यहाँ पे अगर आप इसमें तेल ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो पराठे की लेयर और भी ज़्यादा अच्छे से निकल के आएगी। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम रखिए और दोनों साइड से इसे अच्छे से सेक ले। तो ये हमारा पराठा जो है वो पक गया है, ये आप देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे सेम तरीके से बाकी के पराठे को बना लेंगे। तो पराठा हमारा बन के तैयार है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।
अब हम स्टार्टर के लिए hariyali paneer tikka बनाएंगे, जिसके लिए हमें लगेगी ग्रीन चटनी। चटनी हम Butterfly Magic Food Processor का यूज़ करके बनाएंगे, जिसमें है India first chutney jar with air gap for cooling.
तो चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये जार लिया है। ये जार देखिए दिखने में भी कितना क्यूट लग रहा है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता। तो यहाँ पे आधा कप धनिया पत्ता डाल दें, थोड़े से हम इसमें पुदीना के पत्ता डाल देंगे, साथ में ही हम इसमें डाल देंगे सात से आठ लहसुन की कलियाँ छिली हुई, एक इंच अदरक डाल दें। अब हम इसमें तीन से चार हरी मिर्च डाल देंगे, साथ में ही थोड़ा सा सेव भुजिया डाल दें। सेव भुजिया से चटनी की बाइंडिंग और टेस्ट दोनों बढ़ जाती है। थोड़ा सा नींबू डाल देंगे हम, नमक डाल दें स्वाद के अनुसार और इसके साथ हम इसमें दो चम्मच दही डाल देंगे। अब आप बोलेंगे नींबू और दही साथ में, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी चटनी बनती है, मतलब इस चटनी का कोई मैच नहीं है। तो यहाँ पे तीन चम्मच दही डाला मैंने। अब हम जार का ढक्कन बंद करके इसे ग्राइंड कर लेंगे। दही की वजह से पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि चटनी नहीं पीस रही है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारी चटनी जो है वो बन के तैयार है, ये आप देख सकते हैं। तो अब हम चलते हैं स्टार्टर बनाने के प्रोसेस में। तो उसके लिए मैंने 200 ग्राम पनीर के क्यूब्स लिए हैं। ये देखिए पनीर के मैंने बड़े क्यूब्स लिए हैं। इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक और इसके साथ ये चटनी डाल देंगे। तो यहाँ पे दो चम्मच चटनी डाल दें और इसमें कुछ भी नहीं डालना है, बस इस चटनी से ही इस पनीर को ऐसे कोट करना है और इसके बाद इसे तवे पे फ्राई कर लेना है या फिर पैन में। इसे मैरिनेशन के लिए भी नहीं रखना है। तो पैन में हम थोड़ा सा बटर डाल देंगे। बटर के साथ थोड़ा सा तेल डाल दें। बटर जो है वो जलने लगता है, इसलिए तेल उसके साथ ज़रूरी होता है डालना। जैसे ही बटर मेल्ट हो जाएगा हम इसमें ये पनीर के क्यूब्स डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और इसे दोनों साइड से अच्छे से पका लेना है। तीन से चार मिनट लगेंगे पनीर को ऐसे क्रिस्पी होने में। ये देखिए बहुत ही ईजी रेसिपी है और इसी चटनी को आप स्टार्टर के साथ भी सर्व करें तो एक चटनी के दो फ़ायदे हो जाते हैं, मतलब आपका स्टार्टर भी बन जाता है और साथ में आप उसे ऐसे डिप की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसे थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक पकने दें।
जैसे ही पनीर के ऊपर डार्क गोल्ड जैसे ही पनीर के ऊपर डार्क गोल्डन ब्राउन ऐसे लेयर दिखने लगेगी, वैसे ही हम गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद इसे सर्व कर लेंगे। तो ये हमारा पनीर टिक्का जो है वो बन के तैयार है, है ना? एकदम ही मज़ेदार और बहुत ही आसान रेसिपी। ये देखिए, ये हमारा बहुत ही टेस्टी hariyali paneer tikka बन के तैयार हो गया।
अब thali को कंप्लीट करने के लिए वेजिटेबल रायता बना लेते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम वेजिस को चॉप कर लेंगे। उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये जार।
तो जैसा कि मैंने बताया कि इस जार में दो ब्लेड है, एक नीडिंग के लिए, एक चॉपिंग के लिए। तो यहाँ पे मैं ये चॉपिंग वाला ब्लेड जो है वो लगा लेती हूँ। नीडिंग वाला निकाल दिया मैंने और इसे ऐसे सेट कर दे और उसके बाद जो भी आपको चॉप करना है वो सारी सब्जियाँ इसमें डाल दें। रायता बनाना है, सैलड बनाना है या फिर सब्जियों को चॉप करना है या मंचूरियन बनाना है, सबके लिए परफेक्ट है। तो मैंने यहाँ पे रायता बनाने के लिए ये सारी सब्जी डाल दी है। मैंने यहाँ पे ककड़ी, गाजर, धनिया पत्ता, प्याज और टमाटर डाला है। तो यहाँ पे बटन को नंबर वन पे ऑन करें और ये हमारा वेजिटेबल जो है वो अच्छे से चॉप हो गया। ये देखिए, है ना कितना आसान काम, इतनी सारी सब्जियाँ फटाफट ऐसे चॉप हो गई और वो भी एकदम बराबर। तो यहाँ पे आप चाहिए तो इसका सैलड बनाएं या फिर ऐसे रायता बना ले। तो मैं यहाँ पे रायता बना रही हूँ। तो सब्जी डालने के बाद इसमें दही डाल दें। तो दही डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और नमक डाल देंगे। आप चाहिए तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं और बस इसे अच्छे से मिला दें। तो रायता भी हमारा बन के तैयार। तो सारी चीज़ें हमने रेडी कर ली है। अब हम चलते हैं thali की प्लेटिंग करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे ये गर्मा गर्म hariyali paneer tikka है ना, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और यहाँ पे पनीर टिक्का रखने के बाद हमने जो चटनी बनाई वो इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए ये चटनी, दही डालने से चटनी का जो कलर है वो डार्क नहीं होता है और भुजिया से इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है। तब हम इसमें ये रायता रख देंगे और रायता के ऊपर थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल दें, बस ऐसे डेकोरेशन के लिए, तीखापन के लिए नहीं। अब हम इसमें डाल देंगे ये पनीर टिक्का मसाला। ये देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है, है ना। तो जब भी हम बाहर जाते हैं, ऑफिस, कैंटीन या कहीं भी जाते हैं ना, तो जब thali ऑर्डर करते हैं तो ऐसी वाली thali मिलती तो है, लेकिन वो स्वाद नहीं आता है जो हम एक्सपेक्ट करते हैं। तो इस thali को आप सिंपल तरीके से घर पे बना सकते हैं और इसके साथ ये लच्छा पराठा रख देंगे ना तो मज़ा ही आ जाएगा। मतलब जब आपके घर में मेहमान आए या वीकेंड में जब आपके पास वक्त हो तो आप आराम से ये मेनू बना सकते हैं। फैमिली को बहुत पसंद आएगा और आपके खाने की हर कोई तारीफ़ करेंगे। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अमेजिंग पनीर टिक्का thali जो है वो बन के तैयार हो गया है। ये आप देख सकते हैं सारी डिशेस में हमने मेहनत कम की है और बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये thali की रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी।
तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी thali बन के तैयार हो गई है। तो जैसा कि आपने देखा कि Butterfly MAGIC FOOD PROCESSOR बहुत ही वर्सेटाइल है। इसमें एक मॉडर्न इंडियन किचन ब्लेंडिंग के सारे नीड्स के लिए फीचर्स हैं, जैसे कि आटा kneading, vegetable chopping, chutney grinding, liquidizing, dry grinding and blending. इसमें है डायनामिक 750 वाट का पावरफुल मोटर। आप इसको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करके फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। अगर आपको भी ये खरीदना है तो आप मेरा coupon code KAB300 use कीजिए और डिस्क्रिप्शन में दिए गए जितने प्रोडक्ट्स हैं उस पर आप एक्सक्लूसिव ऑफर्स पाइए।